हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel the focus trader में। I hope कि आप काफ़ी अच्छे होंगे। Let's see जानते हैं silver के बारे में एंड silver के फ्यूचर के बारे में जानते हैं कि किस तरह से मूवमेंट होने वाले नेक्स्ट वीक, यानी कि अगर मैं आपको नेक्स्ट वीक के बारे में यहाँ पे बताऊँ कि किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं लेवल्स को, किस तरह से आइडेंटिफाई कर सकते हैं, यानी कि ग्यारह मार्च, ग्यारह मार्च मंडे को किस तरह से मूवमेंट होने वाले हैं silver के अंदर। और यहाँ पे जो गाइस लेवल्स हैं, लेवल्स को भी मैं आपसे डिस्कस करूंगा और काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी आपको silver के बारे में और टेक्निकल चार्ट्स के बारे में बताऊंगा यहाँ पे। तो गाइस जिस कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बात कर रहे हैं, यानी कि ये कॉन्ट्रैक्ट मई मंथ का कॉन्ट्रैक्ट है silver का। इस कॉन्ट्रैक्ट में काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटी है अपसाइड में जाने के लिए और यहाँ पर किस तरह से प्लानिंग कर सकते हैं आने वाले अपकमिंग डेज के अंदर। तो गाइस वीडियो को शुरू से आखिर तक जरूर देखना, वीडियो को मिस मत करना। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो एंड वीडियो को लाइक कर देना ताकि टाइम से नोटिफिकेशन एंड अलर्ट मैसेज आपके पास पहुंच सके। तो गाइस डिस्क्लेमर दे दूं आपको, ये video only for educational purpose के तौर पर बनाई जा रही है। मैं यहाँ पर आपको किसी भी प्रकार का किसी भी प्रकार का बाई एंड सेल के बारे में रिकमेंडेड ना तो कभी करता हूं और ना ही कभी करूंगा। आपकी प्रॉफिट एंड लॉस की आपकी स्वयं रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी यहाँ पे। तो गाइस मैं अपना यहाँ पे अपना ओपिनियन एंड अपना एडवाइस आपको देना चाहूँगा एंड आपको अपना एनालिसिस आपको शेयर करूंगा यहाँ पे कि किस तरह से आप प्लान कर सकते हैं। बस गाइस यहाँ पे आपको मैं इंट्राडे शॉर्ट टर्म पोजिशनली आपको लेवल्स बताऊंगा कि किस तरह से मूवमेंट होंगे इंट्राडे के हिसाब से एंड पोजिशनली क्या होंगे शॉर्ट टर्म के हिसाब से, किस तरह से मूवमेंट होने वाले हैं। तो इन सभी चीज़ों को आपको मैं डिस्कस करके समझाऊंगा। तो गाइस let's see शुरू करते हैं silver के बारे में। तो गाइस यहाँ पे मैं जो आपको लेवल्स आपको बताने वाला हूँ, लेवल्स को नोट कीजिएगा एंड नोट करने के बाद उसको चार्ट के ऊपर अप्लाई कीजिएगा। जब आप रनिंग मार्केट के अंदर आप ट्रेडिंग करते हैं, इन्वेस्टर है, बिगनर्स हैं, जो भी आप ट्रेडिंग का प्लान करते हैं, उन लेवल्स को आप ड्रॉ कीजिएगा, प्लान कीजिएगा। देखिए <clears throat> अगर आप मेरे रेगुलर सब्सक्राइबर्स हैं तो मैं आपको थोड़ा रिमेम्बर कराना चाहूँगा कि मैंने जो प्रीवियस जो मेरा silver के बारे में मैं कई बार मैंने प्रिडिक्शन बताए हैं और मैंने उन कई बार आपसे बोला है कि silver कि silver जब ये ब्रेकआउट है ना, ये जो ब्रेकआउट है, यानी कि जो चैनल था, मैंने यहाँ पे चैनल ड्रॉ किया था जो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे, यानी कि ये जो ब्लू कलर की जो एक ट्रेड लाइन है, ये जो ट्रेड लाइन है ये ड्रॉ किया है। मैंने आपसे यहाँ पे एक बात बोला था कि जब इसका ब्रेकआउट होगा, यानी कि ये जो आप चार्ट देख रहे हैं ये वन डे का चार्ट है गाइस यहाँ पे, और एक कैंडल जो है ये वन डे की candle, one candle one day की कैंडल है ये। और मैंने यहाँ पे आपसे एक बात बोली थी कि जब इसका ब्रेकआउट होगा तो फर्दर ब्रेकआउट होगा और फर्दर ही आपको अप साइड में जो लेवल्स नजर आएंगे, यानी कि चौहत्तर हज़ार एक चौहत्तर हज़ार सौ और सेकंड जो लेवल आपको नज़र आएगा चौहत्तर हज़ार पाँच सौ पचास तक के आपको लेवल दिखाएगा, यानी कि इसका अगर ब्रेकआउट करता है ट्रेड लाइन का। जिसने भी इन चीज़ों को समझ करके और देख करके और रिस्क को अपने समझ करके ट्रेड लिया होगा, काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट बनाया होगा यहाँ पे, यानी कि काफ़ी अच्छा मूवमेंट मिला है। अगर यहाँ से मैं मूवमेंट की बात करूँ यहाँ से तो बहत्तर हज़ार से एंड चौहत्तर हज़ार, तो यहाँ पे सीधा सीधा जो आपको जो मूवमेंट मिला है यानी कि ढाई हज़ार पॉइंटों का आपको मूव मिला है यहाँ से, दो से ढाई हज़ार पॉइंटों का आपको मूवमेंट मिला है। अब जानते हैं यहाँ पे किस तरह से प्लान करेंगे और यहाँ पे क्लोजिंग के हिसाब से, यानी कि जो क्लोजिंग हुई है silver के अंदर, क्लोजिंग के हिसाब से क्या एक्सेप्टेड रख सकते हैं आने वाले 11 मार्च को, यानी कि नेक्स्ट वीक को किस तरह से प्लान कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे जो पैटर्न बना है, पैटर्न के साथ साथ जो कैंडल बनी है, कैंडल का जो क्लोजिंग हुआ है, उस कैंडल की यानी कि स्पाइनिंग टॉप, ये जो कैंडल आपको नजर आ रही है ना गाइस, यहाँ पे थोड़ा सा मैं जूम करता हूँ और आपको समझाना चाहूँगा वन डे के चार्ट के ऊपर। देखिए ये जो आप कैंडल है, इन कैंडल को थोड़ा समझिएगा। ये स्पाइनिंग स्पाइनिंग टॉप है, टॉप पे जो कैंडल बनी है ना, ये बोथ साइड का जो इंडिकेट कर रही है आपको, यानी कि इस चीज़ को समझना होगा आपको कि ये जो कैंडल है ना, अगर मंडे को नोट कीजिएगा गाइस यहाँ पे, अगर मंडे को ओपनिंग, अगर मंडे को ओपनिंग इसके ऊपर होती है, इसी कैंडल की जो बॉडी है ना, ये कैंडल की बॉडी, इस बॉडी के ऊपर ओपन होता है और चौहत्तर हज़ार छः सौ, चौहत्तर हज़ार छः सौ या तो चौहत्तर हज़ार छः सौ के ऊपर ओपन हो silver, या फिर यहाँ कहीं आप अगर, अगर इस ये रेंज के अंदर, यानी कि इस रेंज के अंदर चौहत्तर हज़ार सौ के रेंज में ओपन होता है और यहाँ से ब्रेकआउट करता है, यानी कि इस कैंडल जो ये बोथ साइड की जो कैंडल इंडिकेट कर रही है ना, दोनों तरफ के जो मार्केट दिखा रही है, बेरिश भी दिखा रही है और बुलिश भी दिखा रही है। अगर यहाँ से, अगर यहाँ से इस कैंडल को बीट करता है, इस कैंडल को बीट करता है जो नेक्स्ट कैंडल जो ओपन होगा, यानी कि वन डे के चार्ट पर जो ओपन होगा 11 मार्च को, अगर इस कैंडल को बीट करता है प्रीवियस कैंडल को, और बीट करने के बाद यहाँ पे सस्टेन करता है, यानी कि पूरी कैंडल सस्टेन करता है इसी के ऊपर, तो फिर समझना कि फिर आपको अपसाइड में अच्छे खासे फिर आपको टारगेट दिखाई देंगे। देखिए अभी जो क्लोजिंग की आई है, क्लोजिंग मैंने आपको जो अभी क्लोजिंग का क्या मतलब है, जो क्लोजिंग हुई है silver की वो रेजिस्टेंस के ऊपर ही क्लोजिंग हुई है, यानी कि रेजिस्टेंस जोन के अंदर ही क्लोजिंग हुई है। और अभी यहाँ पर आने के बाद कुछ भी कहा नहीं जा सकता कि यहाँ से क्या होने वाला है, लेकिन आपको एक, एक आपको इंडिकेट इंडिकेशन मिल सकता है यहाँ से। जैसे ही यहाँ पे ओपन होगा, ओपन होने के बाद फिर यहाँ से ब्रेकआउट होगा, यानी कि चौहत्तर हज़ार छः सौ अस्सी, चौहत्तर हज़ार छः सौ के अस्सी के ऊपर निकलता है अगर ये रेंज क्रॉस करने के बाद, तो फिर आपको अपसाइड में पिछहत्तर हज़ार छः सौ तीस एंड सेकंड टारगेट आपके लिए क्या होगा, पिछहत्तर हज़ार नौ सौ, यानी कि छिहत्तर हज़ार के आपको अपसाइड में टारगेट फिर दिखा सकता है। देखिए अगर इसको बेरिश होना है अगर ये डाउन साइड में आएगा ना तो डाउन साइड में जो सपोर्ट लेवल बना है, अगर सपोर्ट लेवल की मैं बात करूँ यहाँ से, अगर ये डाउन साइड में यहाँ से निकलता है, यानी कि चौहत्तर हज़ार सौ, चौहत्तर हज़ार सौ को ब्रेक करता है डाउन साइड के लिए, फिर यहाँ पे एक सपोर्ट लेवल क्या बना है, यानी कि तिहत्तर हज़ार दो सौ से लेकर के तिहत्तर हज़ार चार सौ अस्सी, ये दो सपोर्ट लेवल हैं वनडे के चार्ट के ऊपर। और फिर उसके बाद तो फिर बॉटम ही आ जाएगा, अगर यहाँ से ब्रेक डाउन करेगा तो फिर यहाँ बॉटम आ जाएगा। लेकिन अभी यहाँ पर कुछ कहा नहीं जा सकता। ये जो मैंने आपको बताया है ना स्पेनिंग जो टॉप कैंडल जो बनी है यहाँ पे, इस कैंडल के हिसाब से बोथ साइड बना हुआ है मार्केट, यानी कि silver में बोथ साइड के लेवल्स मिलेंगे आपको, या तो फिर डाउन साइड के, या फिर यहाँ से इसका अगर बॉडी को ब्रेक करता है तो फिर अप साइड के टारगेट मिलेंगे यहाँ पे। अब देखते हैं गाइस यहाँ पे फोर आवर्स के चार्ट पर। फोर आवर्स के चार्ट पर आपको अच्छे से क्लियर होगा यहाँ पे कि जो मैं आपको मूवमेंट्स बताना चाहता हूँ कि किस तरह से मूवमेंट होगा। देखिए यहाँ पर है ना, देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे अच्छा खासा एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। ये जो यहाँ पे टू ट्वेंटी मूविंग एवरेज जो है गाइस, यहाँ पे जो लाइन है ट्वेंटी मूविंग एवरेज की, यहाँ पे अच्छा खासा एक सपोर्ट लेवल है। और जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ गाइस, यहाँ पे सपोर्ट लेवल की जो बात आपको बताया था मैंने तिहत्तर हज़ार चार सौ एंड यहाँ पे और तिहत्तर हज़ार सौ, ये काफ़ी अच्छा सपोर्ट जोन है silver के लिए। अगर यहाँ पर नीचे साइड में आता है तो आप यहाँ से बाइंग के बारे में सोच सकते हैं, यानी कि आप अगर यहाँ पे तिहत्तर हज़ार दो सौ के आसपास यहाँ पे मिलता है आपको, तो यहाँ पे आप बाइंग के बारे में सोच सकते हैं। और या फिर इसका ब्रेकआउट करें, या फिर चौहत्तर हज़ार छः सौ, चौहत्तर हज़ार छः सौ अस्सी, इसका अगर ब्रेकआउट करे तो फिर आप यहाँ से बाइंग के बारे में सोच सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे गाइस थोड़ा सा क्लोज करूँ और चार्ट को, तो काफ़ी अच्छे लेवल्स आपको आगे भी नज़र आने वाले हैं। यानी कि अगर ऊपर की मैं बात करूँ तो काफ़ी बड़े रूम बचे हुए हैं, यानी कि यहाँ पे पिछहत्तर छिहत्तर हज़ार का एक रूम बचा हुआ है अप साइड के लिए। अगर ये लेवल्स ब्रीच बीच करता है तो फिर अप साइड में और भी अच्छे खासे लेवल्स आपको नजर आएंगे यहाँ पे, यानी कि फिर आपको सतहत्तर हज़ार तक के भी लेवल दिखाएगा। अगर ये छिहत्तर हज़ार के लेवल को भी क्रॉस, क्रॉस करता है, क्रॉस करने के बाद सस्टेन करता है। हालांकि मार्केट silver कभी भी एक वेव में नहीं जाएगा, अप साइड में एक ही वेव में नहीं चलेगा ऊपर, देखिए अप डाउन चलेगा। यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया है, यानी कि चौहत्तर हज़ार छः सौ के पास में रेजिस्टेंस फेस किया है। फिर यहाँ पे हो सकता है कि यहाँ पे डाउन साइड भी दिखा सकता है या फिर यहाँ से ही ब्रेकआउट भी कर सकता है। तो बोथ साइड के आपको लेवल्स नजर आएंगे मंडे को यहाँ पे। तो गाइस यहाँ पे अगर मूविंग एवरेज की बात करें तो मूविंग एवरेज में काफ़ी स्ट्रेंथिंग नज़र आ रही है। देखिए two hundred twenty moving average के अंदर भी काफ़ी स्ट्रेंथिंग नज़र आ रही है और काफ़ी शार्पली है। और यहाँ पे एक चीज़ देखिए गाइस, एक चीज़ देखा होगा आपने कि यहाँ पे मार्केट जैसे ऊपर अप साइड में निकल रहा है, लेकिन यहाँ पे ट्वेंटी मूविंग एवरेज को एक बार भी इसने टच नहीं किया, फेस नहीं किया है। एक बार यहाँ पे फेस करने के लिए डेफिनेटली नीचे आएगा यहाँ पे, यानी कि ट्वेंटी मूविंग एवरेज को सपोर्ट लेगा एक बार, फिर अप साइड में निकलेगा यहाँ से silver. तो यहाँ पे ये सीन बनने वाला है silver के अंदर। तो गाइस यहाँ पे जो मैं आपको लेवल्स आपको बता रहा हूँ, नीचे साइड के जो सपोर्ट लेवल बताए हैं आपको आपको जो सॉफ्ट जो सपोर्ट है, यानी कि silver के अंदर सॉफ्ट सपोर्ट लेवल क्या है, तिहत्तर हज़ार चार सौ साठ एंड उसके बाद में जो लेवल्स है तिहत्तर हज़ार सौ। उसके बाद में जो गाइस यहाँ पे सबसे जो बड़ा सपोर्ट लेवल होगा, सपोर्ट लेवल क्या होगा गाइस यहाँ पे, यहाँ पे जो टू हंड्रेड का जो मूविंग एवरेज है ना, टू हंड्रेड मूविंग एवरेज जो है गाइस यहाँ पे, यानी कि इकहत्तर हज़ार आठ सौ, ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल बनेगा यहाँ पे। फिर यहाँ पर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल फिर ये वाला बनेगा। तो आपको मैंने दोनों तरफ के टारगेट बताए हैं और जो डायरेक्शन है वो भी मैंने आपको बोथ साइड का बताया है silver के अंदर, क्योंकि अभी हाईली रेजिस्टेंस जोन के अंदर ट्रेड कर रहा है silver. तो लेकिन मेरी जो पॉसिबिलिटी है गाइस यहाँ से, पॉसिबिलिटी क्या आएगा इस यहाँ से कि silver अपसाइड में निकलेगा, लेकिन हो सकता है कि थोड़ा सा रिटेस्ट करे फिर अपसाइड में निकले यहाँ से, यानी कि रिटेस्ट करे अपसाइड में निकले, ये मेरी पॉसिबिलिटी है यहाँ पे। तो चलिएगा इस वीडियो में क्लोज करता हूँ। आशा करता हूँ कि जो लेवल्स मैंने आपको समझाए हैं एंड समझाने के साथ साथ गाइस यहाँ पे मार्केट के अंदर आप इन चीज़ों को अप्लाई भी कीजिएगा। और मैं जो आपको लेवल्स बता रहा हूँ गाइस यहाँ पे कोई तुक्केबाजी में नहीं है, और ये मेरे, अगर आप मेरे रेगुलर सब्सक्राइबर तो आप मेरे प्रीवियस वीडियो भी जाके चेक कर सकते हैं कि जो मैं आपको बोलता हूँ ना वो इफेक्टिव होता है मार्केट के अंदर, यानी कि मार्केट के अंदर इफेक्टिव होता है। मैं चार्ट को एनालिसिस करके आपको लेवल्स ड्रॉ क्या ड्रॉ कराता हूँ यहाँ पे और समझाता भी हूँ कि किस तरह से प्लान करेंगे आप यहाँ पे। देखिए यहाँ पे जो चैनल का जो एक ब्रेकआउट था वो अच्छा खासा, यानी कि साइडवेज था यहाँ पे, और यहाँ से अच्छा खासा कैप्चर किया होगा तो आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट बना होगा यहाँ पे। तो चलिएगा इस वीडियो में क्लोज करता हूँ। आशा करता हूँ कि जो लेवल्स बताए हैं वो समझ में आए होंगे। एंड ऐसी हेल्पफुल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Thank you traders.